हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है एक बार फिर से car sathi में। मेरा नाम है सिद्धार्थ। दोस्तों आज हम यहाँ पर कंपेयर करने जा रहे हैं Kia Carens को Kia Sonet के साथ। अब आप कहेंगे कि भैया ये कैसी कंपैरिजन हो रही है, ये दोनों अलग सेगमेंट की गाड़ियां हैं। Kia Carens जो है वो MPV है, Kia Sonet जो है वो sub 4 meter compact SUV है, तो फिर इन दोनों की यहाँ पर कंपैरिजन कैसे हो सकती है? तो कंपैरिजन इसलिए हो सकती है क्योंकि दोनों ही गाड़ियाँ एक तो किया की तरफ से हैं और किया जो है वो अपने गाड़ियों के अंदर भर भर के features देने के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। तो मैं देखना ये चाहता हूँ या हम सब देखना चाहते हैं अगर कि Kia Sonet जो है, जो कि यहाँ पर एक हम कहें कि sub 4 meter compact SUV segment की राजा कहलाई जा सकती है features के मामले में, केवल features के मामले में, तो उसके अंदर किया ने ऐसे कौन से features दिए हैं और थोड़े से ज़्यादा पैसे लेकर के किया अपनी Carens कार के अंदर कौन से ऐसे features दे रही है जो कि इस कार के मुकाबले ज़्यादा है, ये हम देखने वाले हैं। क्योंकि दोनों गाड़ियों में वैसे अगर देखा जाए तो कुछ लाख रुपयों का डिफरेंस है, तो उन कुछ लाख रुपयों के मुकाबले में जो है वो आपको क्या मिल रहा है ये हम देखने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दोनों गाड़ियों के कौन से Variants मैंने यहाँ पर चूज़ किए हैं। तो Kia Carens के लिए मैंने चूज़ किया है लग्जरी प्लस टर्बो DCT जो कि 7 स्पीड DCT के साथ आता है, और यहाँ पर Kia Sonet के लिए जो वेरिएंट मैंने चूज़ किया है वो है GTX plus turbo DCT, वो भी 7 स्पीड DCT के साथ आता है। दोनों गाड़ियों का जो पेट्रोल वेरिएंट है वो मैंने यहाँ पर चूज़ किया हुआ है। अब बात पैसों की, तो उन्नीस लाख पचानवे हज़ार रुपये वो आपको Kia Carens के लिए ऑन रोड देने पड़ेंगे। और वहीं पर मैं अगर सोनेट की बात करूं तो सोनेट के लिए आपको पंद्रह लाख तीस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। तो यहाँ पर करीब करीब देखा जाए तो 5 लाख रुपए का डिफरेंस आ रहा है करीब करीब। तो ये जो ज़्यादा पैसे लिए जा रहे हैं ये अब हम धीरे धीरे खोलने वाले हैं कि क्या क्या इसके अंदर अब फिर आपको Kia Carens में ज़्यादा मिल रहा है। सबसे पहले इंजन कंपैरिजन, तो Kia Carens के अंदर जो है वो 1.4 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन आता है। वहीं पर इस गाड़ी के अंदर Kia Sonet के अंदर जो है वो आपको 998 सीसी का यानी कि 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन आता है। 138.5 bhp की पावर 6000 RPM पे आपको Kia Carens निकाल करके देगी और 118.36 bhp की पावर जो है वो 6000 RPM पर ये गाड़ी निकाल करके देगी जो कि है Kia Sonet. By the way मैं Kia Sonet के अंदर ही बैठा हुआ हूँ, आप देख सकते हैं this is the Kia Sonet. जिस वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूँ उसी वेरिएंट में मैं बैठा हुआ हूँ, उसी वेरिएंट की गाड़ी में। 242 यानी कि 242 Nm का टॉर्क जो है वो आपको 1500 से लेकर के 3200 RPM के बीच में Kia Carens का इंजन निकाल करके देगा और 172 Nm का टॉर्क आपको 1500 से लेकर के 4000 RPM के बीच में ये गाड़ी का इंजन निकाल करके देगा। बाकी यहाँ पर दोनों गाड़ियों में जो गियर बॉक्स इस्तेमाल किया गया है किया की तरफ से वो बिल्कुल सेम है। 7 स्पीड DCT gear box जो है वो दोनों गाड़ियों में इस्तेमाल किया गया है। तो परफॉर्मेंस वाइज जो है वो दोनों गाड़ियाँ गियर बॉक्स के मामले में बिल्कुल सेम परफॉर्म करेंगी। हो सकता है कि Kia Carens के अंदर जो है वो हल्का सा पावर और टॉर्क ज़्यादा है तो आपको थोड़ा और बेहतर महसूस हो सकता है। लेकिन इस गाड़ी की पर्टिकुलर मैं बात करूं तो इस गाड़ी में भी ये सेवन स्पीड डीसीटी यूनिट बहुत ही प्यारा चलता है, बहुत बढ़िया आपको मज़े देता है। यहाँ पर हम अगर फ्यूल इकोनॉमीज़ की बात करें तो 16.5 की फ्यूल इकोनॉमी जो है वो A R A I claim Kia Carens की है और 18.3 की यहाँ पर सोनेट गाड़ी की है। बाकी दोनों गाड़ियों का जो फ्यूल टैंक है वो 45 लीटर्स का यहाँ पर मौजूद है। बाकी दोनों गाड़ियों का जो Steering Wheel है वो पावर Steering Wheel है, इसके अंदर कोई अलग से बताने वाली बात नहीं है। लेकिन स्पेशल मेंशन ये है कि दोनों ही गाड़ियों के जो स्टीयरिंग व्हील्स है वो बटरी स्मूथ है। इन गाड़ियों में जो है वो इलेक्ट्रिक पावर Steering Wheel आता है जो कि इतना ज़्यादा स्मूथ होता है, आपको बिल्कुल भी वेट फील नहीं होगा। और जब फील होना चाहिए हाई स्पीड के ऊपर तब बिल्कुल फील होगा, लेकिन जो नॉर्मल सिटी ट्रैफिक होता है बम्पर टू बम्पर उसके अंदर बिल्कुल भी फील नहीं होता है। तो ये खासियत रही है Hyundai और Kia के गाड़ियों की कि इनके Steering Wheel जो है वो बिल्कुल मक्खन होते हैं। बाकी Kia Carens की बात करें तो उसका जो Steering Wheel है वो आपको टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट में आता है। वहीं पर इस गाड़ी की मैं बात करूं Kia Sonet की, तो इसके अंदर आपको केवल टिल्ट एडजस्टमेंट आती है जो कि यहाँ पर साइड में दिया गया है स्टीयरिंग के, और उसको आप नीचे खींचेंगे तो ये Steering Wheel मेरा नीचे हो गया है। अब मैं इसको नीचे से ऊपर पुश करता हूँ तो ये यहाँ पर ऊपर हो चुका है। तो जैसे भी आपको पसंद हो वो आप अपने हिसाब से उसको सेट करके ले सकते हैं, लेकिन अगर टेलीस्कोपिक भी होता सोनेट में तो ज़्यादा बेहतर रहता। बाकी इस गाड़ी के अंदर जो है वो फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आ रहे हैं, रियर में ड्रम ब्रेक्स आ रहे हैं। Kia Carens के अंदर जो है वो आपको चारों ही डिस्क ब्रेक्स आ रहे हैं। दो सौ पाँच बटा पैंसठ का आर सिक्सटीन का टायर जो है वो Kia Carens का है और दो सौ पंद्रह बटा साठ का आर सिक्सटीन का ही टायर इस गाड़ी का है। तो इस गाड़ी के टायर सेक्शन का जो है वो थोड़ा सा विड्थ ज़्यादा है। बाकी दोनों गाड़ियाँ ट्यूबलेस रेडियल टाइप के ही टायर के साथ आती हैं। अभी जो बड़े फ़र्क हैं वो हम जान लेते हैं, जो कि है गाड़ी के Dimensions के बारे में। वो तो खैर आपको देखने भर से भी पता चल ही जाएगा, लेकिन ऑन पेपर क्या है ये भी जान लेते हैं। तो 4540 मिलीमीटर की ओवरऑल लेंथ जो है वो Kia Carens की होगी और उनतालीस सौ पचानवे मिलीमीटर यानी कि 3995 मिलीमीटर की ओवरऑल लेंथ इस गाड़ी की होगी। 1800 मिलीमीटर की ओवरऑल विड्थ आपको Kia Carens की मिलेगी, वहीं पर 1790 मिलीमीटर की ओवरऑल विड्थ इस गाड़ी की मिलेगी। तो बेसिकली कुछ नहीं है, बस 10 मिलीमीटर का फ़र्क है। इस गाड़ी को भी मैं अगर ये हाथ ऐसे करता हूँ तो यहाँ पर लगभग गाड़ी ख़त्म हो चुकी है, बस थोड़ा सा और वो गाड़ी चौड़ी होगी। तो आपको जो सेकंड रो है या थर्ड रो है वहाँ पर थोड़ा सा शोल्डर रूम ज़्यादा मिलेगा। बाकी ऑब्वियसली दोनों गाड़ियों का व्हील बेस तो डिफरेंट होना ही है। तो 2780 मिलीमीटर का व्हील बेस Kia Carens का है, 2500 मिलीमीटर का व्हील बेस इस गाड़ी का है। बाकी यहाँ पर कंफर्ट कन्वीनियंस features की बात करें या हम अगर ओवरऑल features में ही घुसना शुरू करें तो अब यहाँ पर टफ फाइट शुरू हो चुकी है। यहाँ से चीज़ें जो है वो सीरियस हो जाती है भाई साहब, क्योंकि यहाँ पर पावर विंडोज़ ऑब्वियसली दोनों गाड़ियों में आ रही हैं। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दोनों गाड़ियों में आ रहा है। एयर प्यूरीफायर दोनों गाड़ियों में आ रहा है। रिमोट इंजन स्टार्ट स्टॉप दोनों गाड़ियों में आ रहा है। रिमोटली दोनों गाड़ियों के एसी आप ऑन कर सकते हैं। बस आपको जो है वो Kia Carens के अंदर उसका जो एयर प्यूरीफायर है वो भी रिमोटली ऑन करने का ऑप्शन मिलता है, जो कि इस गाड़ी में नहीं है। एक्सेसरी के लिए पावर आउटलेट दोनों गाड़ियों में दिए गए हैं। यूएसबी के लिए चार्जिंग पोर्ट्स दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं। वायरलेस चार्जिंग दोनों गाड़ियों में आ रहा है। बस Kia Carens के अंदर जो है वो वायरलेस चार्जिंग में कूलिंग का भी फंक्शन मिलता है, क्योंकि फ़ोन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। और Kia Carens के अंदर जो है वो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट जो है वो हर रो में लगभग दिए गए हैं, जबकि इस गाड़ी के अंदर जो है छोटी गाड़ी है तो फ्रंट में दिया गया है और एक रियर में दिया गया है। वैनिटी मिरर्स जो है वो दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं। बाकी कप होल्डर्स तो दोनों गाड़ियों में फ्रंट एंड रियर दोनों में मिल जाते हैं, लेकिन Kia Carens के अंदर जो है वो फ्रंट के जो कप होल्डर्स हैं उनके अंदर उन्होंने एक एसी का ब्लोअर फिट कर दिया है, जिससे कि अगर कोई ठंडी ड्रिंक रखनी हो तो वो लंबे समय तक ठंडी रह सकती है। ऐसा कोई प्रबंध इस गाड़ी में नहीं है। बाकी रियर में आपको एसी के वेंट्स दोनों गाड़ियों में मिल जाते हैं। Kia Carens क्योंकि एक MPV सेगमेंट की लग्जरी कार है तो जो फ्रंट सीट्स हैं उनके पीछे उन्होंने एक टेबल जैसा लगाया हुआ है, जैसे कि सेकंड रो में जो पैसेंजर्स बैठते हैं उनको अपने गैजेट्स रखने के लिए थोड़ी सी सहूलियत मिल सके, वो उसके अंदर अपना जो कोल्ड ड्रिंक का कैन है वो भी रख सकते हैं, या तो आपका कोई लैपटॉप वगैरह है तो वो भी उसके ऊपर रखा जा सकता है। इसके अलावा एक स्मार्ट टच जो Kia Carens के अंदर है, जो कि इस गाड़ी में नहीं है, वो ये है कि Kia Carens के जो फ्रंट सीट्स हैं उनके नीचे एक रिट्रैक्टेबल ट्रे लगाया गया है, तो उसको आप दबाएंगे तो वो ट्रे पूरा बाहर खुल जाता है, तो आपको ड्रावर की तरह उसका फंक्शन मिल जाता है। उसके अंदर आप जूते या छोटे थैले वगैरह कुछ भी रख सकते हैं। वो ऑब्वियसली इस गाड़ी में नहीं आता है। बाकी मल्टी फंक्शनल Steering Wheel दोनों गाड़ियों में आ रहा है, वॉइस कमांड दोनों गाड़ियों में आ रही है, क्रूज कंट्रोल दोनों गाड़ियों में आ रहा है, पार्किंग सेंसर्स जो है वो दोनों गाड़ियों में फ्रंट एंड रियर दोनों में आपको मिल जाते हैं। बाकी इनबिल्ट नेविगेशन सिस्टम भी दोनों गाड़ियों में आ रही है। बस यहाँ पर Kia Sonet जो है इसकी rear seat bench folding type की दी गई है, इसके अंदर 60-40 का स्प्लिट नहीं है। वहीं पर Kia Carens की बात करें तो Kia Carens में थर्ड रो जो है वो 50-50 में स्प्लिट आप कर सकते हैं। बाकी स्मार्ट एक्सेस एंट्री दोनों गाड़ियों में आती है, दोनों गाड़ियों में आपको रिक्वेस्ट सेंसर्स मिलते हैं, आपको खाली की फॉब जो है वो साथ में रखना है और आपकी गाड़ी जो है वो खुल जाती है। इसी के साथ साथ इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी दोनों गाड़ियों में दिया गया है। Kia Carens के अंदर जो है वो रियर कर्टन शेड्स आपको मिल जाती हैं, जो कि आपको इस गाड़ी में मिलती थी लेकिन उसको कम कर दिया गया है। पता नहीं क्यों कम किया है, लेकिन कम किया है। अब किया ने जो है वो उसको कट ऑफ कर दिया है उस फीचर को। इसके अलावा Kia Carens का क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट है तो इसकी जो सेकंड रो की सीट है, तो अगर आपको थर्ड रो में जाना है तो वो इलेक्ट्रिकली टम्बल हो जाती है विथ वन टच। तो ये एक और बढ़िया फीचर है। बाकी Kia Carens के अंदर आपको एम्बिएंट लाइटिंग भी मिल जाती है जो कि इस गाड़ी में नहीं है। Kia Carens के दरवाजे आप खोलेंगे तो वो नीचे प्रोजेक्टर लैंप्स लगाए गए हैं, तो वो Kia का लोगो जो है वो प्रोजेक्ट करते हैं, तो वो भी एक फील गुड फैक्टर ऐड हो जाता है।
बाकी दोनों गाड़ियों के जो रियर व्यू मिरर्स हैं वो एंटी ग्लेयर फीचर के साथ आते हैं। दोनों गाड़ियों में आपको यहाँ पर सनरूफ मिल जाती है। अभी भी मैंने इस गाड़ी की सनरूफ खोल रखी है और दोनों ही गाड़ियों की सनरूफ जो है वो आप वॉइस कमांड से खोल भी सकते हैं। बाकी Kia Carens का जो रियर में एसी के वेंट्स दिए गए हैं वो और आपके रूफ में फ्लश कर दिए गए हैं, जिससे कि वो बाकी की कोई जगह घेरते नहीं है और वो सेकंड रो के लिए भी है और लास्ट रो के लिए भी वहाँ पर मौजूद है। और साथ ही साथ उसके लिए एक अलग से एलसीडी पैनल जो है वो भी दिया गया है, जिससे कि आप उसका ब्लोअर का स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। हालांकि उसका अलग से जोन आप नहीं कर सकते हैं सेट, लेकिन एक डिस्प्ले आपको दिया गया है, वैसा इस गाड़ी के अंदर नहीं हो पाएगा। बाकी तो खैर electric multi trip meter, tachometer और डिजिटल क्लॉक, ये सारी चीज़ें दोनों गाड़ियों में आ रही हैं। बस इस गाड़ी में क्या है कि आपको एमआईडी प्लस एनालॉग का एक हम कहें कि कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, जबकि Kia Carens के अंदर जो है वो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर फुल्ली डिजिटल दिया गया है। बाकी वेंटिलेटेड सीट्स जो है वो दोनों गाड़ियों में आती है, बस Kia Sonet के अंदर जो है वो वेंटिलेटेड सीट्स आपको अलग से प्रेस करना पड़ता है उसका बटन, फिर चालू होती है। Kia Carens के अंदर जो है वो आप रिमोटली वेंटिलेटेड सीट्स को भी चालू कर सकते हैं। अब बात करें अगर दोनों गाड़ियों के एक्सटीरियर्स की, तो यहाँ पर रेन सेंसिंग वाइपर्स एक कमी है जो कि Kia Sonet में है, ये Kia Carens में आपको मिल जाती है। इसके अलावा दोनों गाड़ियों के जो आपको फ्रंट के लाइट्स मिलते हैं, हेडलाइट्स, वो एलईडी यूनिट्स ही हैं और डीआरएल्स भी आपको उसके अंदर मिल जाते हैं। दोनों गाड़ियों में आपको रियर में जो है वो डी फॉगर मिल जाता है और वॉशर भी मिल जाता है। बस इस गाड़ी में Kia Sonet में जो है वो वाइपर नहीं दिया गया है, जो कि Kia Carens में आता है। बाकी दोनों गाड़ियों के जो मिरर्स हैं वो इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल भी हैं, रिट्रैक्टेबल भी हैं, उनको आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट भी कर सकते हैं, जिनके ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर्स भी मिल जाते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं सेफ्टी की। एबीएस दोनों गाड़ियों में आ रहा है, ईबीडी दोनों गाड़ियों में आ रहा है, ब्रेक असिस्ट दोनों गाड़ियों में आ रहा है, पावर लॉकिंग दोनों गाड़ियों में आ रहा है, सेंट्रल लॉकिंग दोनों गाड़ियों में आ रहा है, चाइल्ड सेफ्टी लॉक्स दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं, एयरबैग भी दोनों गाड़ियों में छः आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी डोर अजार वार्निंग वगैरह ये दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाती है। टीपीएस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ दोनों गाड़ियों में आपको मिल जाती है। ये <laughs> ऐसा फीचर है जिसके बारे में मैं बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बोलता हूँ, लेकिन मुझे पर्सनली ये इतना ज़्यादा पसंद आता है कि मेरे टायर्स में कितनी हवा है ये मुझे बैठे-बैठे पता चल रहा है। ये मुझे अल्टीमेट लग्जरी लगती है, पता नहीं क्यों, लेकिन मुझे ये अल्टीमेट लग्जरी ज़रूर लगती है। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं। Kia Carens के अंदर जो है वो आपको हिल असिस्ट मिल जाता है, हिल डिसेंट कंट्रोल भी मिल जाता है। फॉलो मी हेडलैम्प्स दोनों गाड़ियों में है, रियर कैमरा दोनों गाड़ियों में फिट किया गया है जो कि एडेप्टिव गाइडलाइंस के साथ आता है। ड्राइवर साइड की विंडो दोनों गाड़ियों में वन टच अप और वन टच डाउन फीचर के साथ आ रही है। Speed sensing auto door lock दोनों गाड़ियों में हो जाता है। आ, साथ ही साथ आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स मिल जाते हैं दोनों गाड़ियों में। Pre tensioners and force limiter type के जो सीट बेल्ट्स हैं वो भी दोनों गाड़ियों में आते हैं। और बाकी अगर हम इंफोटेनमेंट स्क्रीन्स की बात करें तो वो लगभग Kia के हर गाड़ी में सेम ही आता है। 10.2 फाइव इंच के एच डी स्क्रीन जो है वो हर एक इनके गाड़ी में आते हैं। और दोनों ही गाड़ियों में आपको फिर एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह सारी ही चीज़ें देखने को मिल जाती है। और दोनों ही गाड़ियों में बोस की ही प्रीमियम स्पीकर सिस्टम जो है वो लगाई गई है, जो कि आठ स्पीकर के सेटअप के साथ आती है। तो अब फाइनल वर्डिक्ट क्या है? तो मैं ये कहता हूँ कि Kia Carens क्यों लेनी चाहिए, Kia Carens में इसके मुकाबले कौन से ऐसे ज़्यादा फीचर हैं? तो बहुत कुछ ज़्यादा उस गाड़ी में नहीं है। बात यह है कि Kia Carens एक बड़ी गाड़ी है, आपकी फैमिली अगर बड़ी है तो उसके अंदर आप लोग बिठा करके लेके जा सकते हैं। और कुछ इक्का दुक्का फीचर्स ऐसे हैं जो कि हम कह सकते हैं कि फील गुड फैक्टर्स हैं जो आप Kia Carens में ज़्यादा पाते हैं। बाकी अगर देखा जाए तो लगभग हर एक फीचर जो कि Kia Carens में आ रहा है वो इस गाड़ी में भी आ रहा है। तो वैसे अगर देखा जाए, आपकी अगर ज़रूरत नहीं है बड़े गाड़ी की, आपकी फैमिली उतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो आप ये गाड़ी लेकर के भी बिल्कुल संतुष्ट रह सकते हैं, क्योंकि इस गाड़ी में भी सेम वो DCT gearbox आ रहा है जो कि फन टू ड्राइव है, फीचर ऑलमोस्ट सेम आ रहे हैं और प्राइस आपको लगभग पाँच लाख रुपए कम देनी पड़ रही है, तो इट्स अ गुड डील। तो ये पूरा लेखा जोखा है। तो दोस्तों आपको इन दोनों गाड़ियों के बारे में क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर बताइएगा। कुछ सवाल हैं तो वो भी आप पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए।